जी, आज हमारा चैप्टर 12 का लेक्चर नंबर 18 है और आज एक बड़ा छोटा सा शॉर्ट क्वेश्चन है जिसका नाम है charging and discharging of capacitor. इसमें हमने capacitor को चार्ज भी करना है और उसको डिस्चार्ज भी करना है। एक बात याद रखें कि capacitor को अकेले चार्ज या डिस्चार्ज नहीं किया जा सकता, क्योंकि अगर हम अकेले capacitor को एक बैटरी के साथ अटैच कर देंगे ना, तो capacitor हीट एनर्जी पैदा होने की वजह से, क्योंकि जब एकदम charging स्टार्ट हो जाएगी तो capacitor ब्रेक भी हो सकता है। इसलिए ऐसी गलती कभी नहीं करनी कि आपने अकेले capacitor को बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया। ठीक है, तो capacitor को चार्ज या डिस्चार्ज करने के लिए एक पाथ चाहिए और वो पाथ रेजिस्टिव पाथ होना चाहिए, यानी ऐसा पाथ जो चार्ज के फ्लो को थोड़ा सा अपोज करे, और ऐसे पाथ को बोलते हैं resistor. इसका मतलब है capacitor को चार्ज या डिस्चार्ज करने के लिए उसके साथ एक छोटा सा resistor भी लगाया जाता है। ऐसा circuit जिसमें capacitor के साथ एक resistor भी हो उसको बोलते हैं RC circuit. तो फर्ज कर लें मेरे पास एक capacitor है और साथ ही एक resistor है जो उसके साथ कनेक्टेड है, और साथ हमने इस सारे अपरेटस को एक बैटरी के साथ अटैच कर दिए, और इस तरफ आप देख रहे हैं एक स्विच है और ये स्विच टू वे स्विच कहलाता है। आप देख सकते हैं दरमियान में आपको एक वायर नजर आ रही है, इसको आप पॉइंट बी का नाम दे दें, ये वाला जो टर्मिनल है, और नीचे वाला जो टर्मिनल है दैट इज पॉइंट ए, और नीचे एक बैटरी लगी हुई है। बैटरी का फर्ज कर लें जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो we not है, और उस तरफ बैटरी का पॉजिटिव है और इस तरफ बैटरी का नेगेटिव है। अब देखें, सबसे पहले मैं capacitor की charging को डिस्कस करता हूं। Capacitor की charging के लिए मैं क्या करूंगा, मैं इस स्विच एस को ए के साथ कनेक्ट कर दूंगा। जब मैं स्विच एस को ए के साथ कनेक्ट करूंगा ना, तो आप गौर करें circuit का ये बड़े वाला लूप कंप्लीट हो जाएगा, यानी circuit के अंदर बैटरी जो है वो अपना रोल प्ले करना शुरू हो जाएगी। तो होगा क्या, capacitor की वो वाली प्लेट जो बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्टेड है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, और capacitor की इस तरफ वाली प्लेट जो बैटरी के नेगेटिव के साथ कनेक्टेड है उसके साथ नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। यानी जितना उस पर पॉजिटिव उतना ही इस पर नेगेटिव चार्ज आता जाएगा। फर्ज कर लें उस पे प्लस क्यू है और इस पे माइनस क्यू है, और ये charging का प्रोसेस मुसलसल होता जा रहा है। ठीक है, charging होते होते फर्ज कर लें capacitor की दोनों प्लेट्स में से किसी भी प्लेट की आप बात कर लें, चाहे पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है, उस पे ज्यादा से ज्यादा चार्ज जो स्टोर होना है ना, फर्ज कर लें उसको हम क्यू नॉट का नाम दे देते हैं। ठीक है, अब मैं एक छोटी सी इक्वेशन लिखूंगा जो इक्वेशन हमें यह बताएगी कि किसी भी गिवन टाइम में capacitor की प्लेट पे कितना चार्ज स्टोर्ड है। अब इस इक्वेशन का प्रूफ हमने नहीं करना इस लेवल पे, ये हम थोड़ा हायर लेवल पे करवाते हैं, लेकिन फिलहाल आप इस इक्वेशन को देख सकते हैं। देखिए ये इक्वेशन है हमारे पास Q is equal to Q naught bracket के अंदर 1 माइनस ई की power minus T divided by R C। इसमें R जो है resistor की रेजिस्टेंस है, C capacitor की कैपेसिटेंस है और Q naught maximum charge है जो capacitor की प्लेट पे स्टोर होगा। अब यहां मैं बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज आपको बताने लगा हूं, जरा गौर कीजिएगा। अगर मैं ऊपर जो E की पावर है T divided by RC, अगर मैं T की जगह RC पुट कर दूं तो देखें RC RC से कैंसिल हो जाएगा, वहां पर E की पावर माइनस वन रह गई। जब E की पावर माइनस वन है तो आप उसको वन ओवर E भी लिख सकते हैं, और वन ओवर E पता कितना होता है, 0.37। अब ब्रैकेट के अंदर 1 में से 0.37 को अगर मैं माइनस करूं तो मेरे पास बचेगा 0.63। तो आपके पास Q की वैल्यू आ गई 0.63 टाइम्स Q naught. अब आप गौर करें, आपने टाइम की जगह क्या पुट किया था, RC, तो आपके पास Q किसके इक्वल आ गया, मैक्सिमम चार्ज का 0.63 टाइम्स। इसका मतलब है इस वक्त capacitor की प्लेट पर कितना चार्ज स्टोर्ड है, 0.63 टाइम्स ऑफ मैक्सिमम चार्ज। यानी अगर मैक्सिमम चार्ज 1 कूलम है ना, तो 1 का कितना स्टोर है इस वक्त, 0.63, राइट। तो इसका मतलब है ये जो टाइम है इसको हम कोई नाम भी दे सकते हैं। पता है इसका क्या नाम है? इस टाइम को बोलते हैं time constant, जिसकी वैल्यू मैंने आर सी पुट की थी। So R C is the time during which 0.63 times of maximum charge is stored on any one of the plates of capacitor, और इस टाइम को बोलते हैं time constant. सो हमारे पास time constant का formula भी आ गया और time constant की डेफिनेशन भी आ गई कि ये ऐसा टाइम है जिस टाइम के दौरान मैक्सिमम चार्ज का 0.63 टाइम्स चार्ज स्टोर हो जाता है capacitor की किसी भी प्लेट पर। आप इसको 0.63 टाइम्स ऑफ मैक्सिमम चार्ज भी कह सकते हैं और 63% ऑफ मैक्सिमम चार्ज भी कह सकते हैं, क्योंकि 63% ऑफ क्यू नॉट जो है वो भी 63 divided by 100 multiplied by Q naught, उसका आंसर भी 0.63 क्यू नॉट ही आता है। तो चाहे 63% ऑफ क्यू नॉट कह दें या 0.63 टाइम्स ऑफ क्यू नॉट कह दें, बात एक ही है।
तो ये तो था charging का केस। अब मैं इसी charging के केस को ग्राफ की शक्ल में भी डिस्कस करना चाह रहा हूं। फर्ज कर लें वाई एक्सिस पे हम चार्ज की वैल्यू ले लेते हैं, एक्स एक्सिस पे हम टाइम की वैल्यूज ले लेते हैं, और यहां पर मैं दो डिफरेंट RC circuits का ग्राफ ड्रॉ करने जा रहा हूं। और फर्ज कर लें capacitor में जो मैक्सिमम चार्ज हमने स्टोर करना है ना, वो है क्यू नॉट, और जो दो डिफरेंट RC circuits है ना, इनमें हमने एक, अ, capacitor एक ही यूज किया है, लेकिन resistor दो डिफरेंट यूज किए हैं। यानी फर्ज कर लें एक ऐसा RC circuit है जिसमें capacitor की वैल्यू सी है और resistor की वैल्यू आर है, ये जितनी भी है बहरहाल इनका जो प्रोडक्ट है यानी आर और सी का जो प्रोडक्ट है वो कंपैरेटिवली छोटी वैल्यू आती है। और एक दूसरा RC circuit है जिसमें capacitor तो वही था लेकिन resistor हमने थोड़ा बड़ा लगा दी है, जिसकी वजह से आर और सी का प्रोडक्ट यानी time constant इसकी वैल्यू थोड़ी सी ज्यादा आती है। इन दोनों circuits का मैंने इकट्ठा ग्राफ ड्रॉ करना है, जो ग्राफ मैं अभी आपको बताने लगा हूं। वाई एक्सिस पे चार्ज की वैल्यूज, एक्स एक्सिस पे टाइम की वैल्यूज, और मैक्सिमम चार्ज कितना है क्यू नॉट। तो मेरे पास दो डिफरेंट ग्राफ आते हैं, गौर से देखिएगा। वो वाला circuit जिसका आर और सी का प्रोडक्ट थोड़ा था, उसका जो ग्राफ है ना वो थोड़ा ज्यादा बेंड होता है। जरा गौर करें, जो ज्यादा बेंड वाला ग्राफ है ना, ये उस circuit का ग्राफ है जिसका आर सी थोड़ा था और ये जल्दी पीक पे पहुंच गया है, यानी ये जल्दी क्यू नॉट पे पहुंच गया है, यानी capacitor जल्दी फुल चार्ज हो गया है। लेकिन दूसरा circuit जिसका आर सी यानी आर और सी का जो प्रोडक्ट है वो ज्यादा था, यानी time constant की वैल्यू ज्यादा थी, उसका ग्राफ देखें आहिस्ता आहिस्ता बेंड हो रहा है और ये थोड़ा देर से पीक पे पहुंचा है। अब जरा गौर करें, अगर मैं क्यू नॉट का 0.63 टाइम्स लूं तो वो नीचे एक पॉइंट आ जाएगा ग्राफ पे, वाई एक्सिस पे आप देख सकते हैं। इसको अगर मैं सीधा हॉरिजॉन्टली ग्राफ के साथ मिलाऊं तो जिस ग्राफ का time constant कम था, अगर उस ग्राफ को आप सीधा एक्स एक्सिस से मिलाएं तो आपको time constant की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि एक्स एक्सिस पे तो टाइम की वैल्यूज थी। तो ये जो भी आंसर आएगा ना, इसे हम कहेंगे time constant of that circuit. ठीक है, अब दूसरा ग्राफ जो आप देख रहे हैं, जो थोड़ा बेंड है यानी जो कम कर्व है, या जिस ग्राफ में, आ, पीक वैल्यू देर से आ रही है, उसको जब आप एक्स एक्सिस से मिलाएंगे ना, तो यहां गौर करें टाइम की वैल्यू ज्यादा आ रही है।
क्यों ज्यादा आ रही है? क्योंकि ये ऐसे ग्राफ का, सॉरी, ऐसे circuit का ग्राफ है जिसका आर और सी का प्रोडक्ट ज्यादा था। तो रिजल्ट ये निकला कि अगर time constant कम है तो capacitor जल्दी चार्ज हो जाएगा और उसका ग्राफ ज्यादा बेंड होगा, और अगर time constant ज्यादा है तो उस ग्राफ की बेंडिंग थोड़ी होगी और capacitor देर से चार्ज होगा। दोनों ग्राफ्स आपके सामने हैं। अब हम बात करने लगे discharging of capacitor की। Discharging कैसे करेंगे? देखें दोबारा से मैं वही circuit लेके आता हूं। उसी circuit में देखें, पहले मैंने क्या किया था, मैंने capacitor को चार्ज करने के लिए स्विच को कनेक्ट किया था ए के साथ, तो बड़े वाला लूप एक्टिव हो गया था। अब मैं पता क्या करूंगा, अब मैं स्विच को बी के साथ कनेक्ट कर दूंगा। तो गौर से देखें, ये जो नीचे बैटरी वाला टर्मिनल है, ये पॉइंट ए, ये ओपन हो चुका है। इसका मतलब है बैटरी circuit से निकल चुकी है, बैटरी का circuit में कोई रोल नहीं है। अब capacitor चूंकि पहले फुल चार्ज हो चुका था, उस तरफ पॉजिटिव प्लेट बन गई थी, इस तरफ नेगेटिव चार्ज आ गया था, तो अब क्या होगा, अब पॉजिटिव चार्ज यहां से नेगेटिव प्लेट की तरफ आएगा और उसको न्यूट्रलाइज करना शुरू कर देगा। यानी हम कह सकते हैं now this capacitor has been discharged, capacitor अब डिस्चार्ज हो रहा है। और अगर मैं कन्वेंशनल करंट की डायरेक्शन देखूं तो वो ये बनेगी, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। राइट now ये जो capacitor है ना, ये सोर्स ऑफ करंट का काम कर रहा है और ये discharging resistor के थ्रू हो रही है। अब ये काम चलता जाएगा, चलते चलते capacitor फाइनली डिस्चार्ज हो जाएगा। यानी capacitor की दोनों प्लेट्स पे जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज था ना, ये आपस में मिल मिल के न्यूट्रलाइज होता जाएगा और इवेंचुअली capacitor की प्लेट पे रिजल्टेंट चार्ज, फाइनल चार्ज कितना हो जाएगा, जीरो। अब यहां भी सेम वैसे ही हम बात डिस्कस कर सकते हैं। Capacitor की discharging के दौरान capacitor की किसी भी प्लेट पर जो चार्ज मौजूद होता है ना, उसकी वैल्यू मैं आपको लिखवा देता हूं। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले आपको charging के लिए formula लिखवाया ना, यहां discharging के लिए भी formula होता है और ये formula है Q is equal to Q naught E की power minus T divided by R C. यहां भी अगर हम T की जगह आरसी पुट करें ना, तो आपके पास E की पावर माइनस वन बन जाती है और वो वन ओवर E हो जाएगा। और इस इक्वेशन में जो Q है वो Q naught multiplied by one over E आ गया, और वन ओवर E किसके इक्वल होता है, मैंने आपको बताया था पॉइंट थ्री सेवन। इसका मतलब है इस वक्त जो capacitor की प्लेट पे चार्ज मौजूद है ना, वो Q naught का पॉइंट थ्री सेवन है।
अगर आप गौर करें, ये चार्ज इस वक्त मौजूद है तो जो निकला है, ये जो चार्ज डिस्चार्ज हुआ है वो कितना होगा? जाहिर बात है ये 0.37 है तो बाकी कितना बचा 0.63, यानी 0.63 टाइम्स ऑफ क्यू नॉट निकल चुका है और बाकी इस वक्त कितना मौजूद है 0.37 क्यू नॉट। तो ये वाला जो टाइम है ना, जिस टाइम के दौरान 0.37 बच गया है और 0.63 निकल गया है, इस टाइम को भी time constant ही कहते हैं। और आप गौर करें इसका formula भी वही आया है जो charging के केस में time constant का आया था। इसका मतलब है time constant, अ, यहां भी वही है, time constant की वैल्यू यहां भी वही है, formula यहां भी वही है। अगर RC circuit सेम है तो charging और discharging का जो time constant है वो भी सेम आएगा। तो चलें अब हम discharging का ग्राफ देखते हैं। Discharging का ग्राफ कैसा होगा? देखिए दोबारा से वाई एक्सिस पे मैं, आ, चार्ज ले लेता हूं और एक्स एक्सिस पे मैं टाइम की वैल्यूज ले लेता हूं। देखिए पिछला ग्राफ स्टार्ट हुआ था जीरो से और वो पीक तक गया था, लेकिन ये ग्राफ पीक से स्टार्ट होगा और वो जीरो की तरफ आएगा क्योंकि यहां discharging हो रही है। Capacitor की प्लेट पे पहले ही काफी सारा मैक्सिमम चार्ज मौजूद है। तो अब आप गौर करें, जो पिछला ग्राफ आया था ना, ये ग्राफ उसी का मिरर्ड इमेज होगा, यानी उसी ग्राफ को ऐसे कर दें तो आपको discharging का ग्राफ मिल जाएगा। तो जिस स्मॉलर आरसी वाले circuit का ग्राफ पहले आपने charging वाला देखा था, अगर मैं उसी को उल्टा दूं तो मुझे discharging वाला ग्राफ मिल जाएगा। यानी अब ये ग्राफ इस तरह से नीचे आएगा और जो ज्यादा RC circuit वाला ग्राफ था ना, वो भी ऐसे ही नीचे आएगा, लेकिन इसकी बेंडिंग थोड़ी होगी। और जो थोड़े RC circuit वाला ग्राफ था ना, उसकी बेंडिंग यानी कर्व ज्यादा होगी। आसान अल्फाज में थोड़े RC circuit वाला जो ग्राफ है वो जल्दी जीरो पे आ जाएगा, यानी वो capacitor जल्दी डिस्चार्ज हो गया है। और लॉन्गर या ज्यादा आरसी वाला जो circuit था ना, उसका ग्राफ कम बेंड है, यानी capacitor देर से डिस्चार्ज होगा। इन शॉर्ट, इस circuit को भी, आ, सॉरी, इस ग्राफ को भी अगर मैं उसी तरह से पॉइंट आउट करूं, जरा गौर करें, इस ग्राफ में, discharging वाले ग्राफ में एक पॉइंट ढूंढें, मैक्सिमम पॉइंट तो क्यू नॉट था, और अब आप नीचे एक पॉइंट ले आए 0.37 क्यू नॉट।
उसको सीधा ग्राफ के साथ मिलाएं और इन ग्राफ्स को बाद में, अ, ग्राफ के ऊपर जो पॉइंट आया उसको सीधा एक्स एक्सिस पे मिला दें, तो आपको दोबारा एक्स एक्सिस पे time constant की वैल्यूज मिल जाएंगी। तो जिस circuit का आरसी थोड़ा था उसका time constant भी थोड़ा आ रहा है और वो जल्दी डिस्चार्ज हो रहा है, और जिस circuit का आरसी ज्यादा था उसका time constant भी ज्यादा आ रहा है और वो देर से डिस्चार्ज हो रहा है। अब आप अगर charging और discharging वाले ग्राफ को इकट्ठा देखें तो आपको दोबारा वही बात पता चलेगी जो मैंने पहले बोली थी। Charging वाला ग्राफ जो है इसको अगर मैं ऐसे उल्टा दूं तो discharging वाला ग्राफ बन जाता है। सो ये था charging और discharging के बारे में कुछ थोड़ी।